नई वीडियो में आपका स्वागत है अभी जैपूर में हूँ और यह जैपूर का सांगानेरी गेट आपके सामने है यहां से यह वीडियो शुरू कर रहे हैं और आपको अंदर सिटी में पुरा सिटी का एक टूर देने वाले हैं जो जैपूर की पुरानी सिटी है पुरा व और अभी हम सांगानेरी गेट के अंदर वाली साइड में आगे हैं सामने ये संजे बाजार है और इधर चलेंगे तिये जोरी बाजार है और ये यहां अन्वान जी का मंदिर है और इधर सामने देखेंगे तो इधर ये बापू बाजार है और ये यहां गोल गप्पे जो जेपूर के फेमस है वो यहां पर आप खा सकते हैं गेट के साथ में ही पुरा वीडियो देखेंगे आपको मजा आएगा आएए इधर अंदर चलते हैं सिटी में और सिटी को देखते हैं और ये जोहरी बाजार में चमड़े की जूती चपल लेदर का सामाद और ये जोहरी बाजार यहां से सुरू हो जाता है ये दोनों तरफ आप देखें आईए और आगे चलते हैं और ये यहां पुराणी सब्जी मंडी जोहरी बाजार में इसके अंदर जाएंगे तो ये पुरी सब्जी मंडी है और ये फ्रूट और वेजिटेबल आपको यहां पर मिल जाते हैं और ये जोहरी बजार में आपको ये निसान मिलेगा रोड के बीच में और ये पिंक सिटी जिसे बोलते हैं पिंक कलर में पुरा को पुरा ये सिटी आईए और अंदर चलते हैं ये दुकाने आप देख रहे हैं नंबर वाइज ऐसी ही दुकाने आपको पुरे पुराने जेपुर सहर में देखने को मिलेगी आप किसी भी रोड पे चले जाएं ये ही ऐसे ही दुकाने बढ़ी हुई हैं सब जगह में ये जोहरी बजार है आप दूसरे भी बजार में जाते हैं तो आपको आइसी दुकाने तकरीवन देखने को मिलती हैं जिसमें अंदर दुकान है और बाहर ये शप्रा जिसको बॉलते हैं या जिसको बालकोनी बॉलते हैं यह आगे जो सेट बना हुआ है यह आपको देखने को मिल जाते हैं यह जैसे पिल्डर के उपर दुकान के बाहर गेल्डी पूरे लंभी गेल्डी इसमें और यह पूरा जोहरी बजार का व्यूप आईए और आगे चलते हैं और यह इसी बजार में एक और अंदर गली जाती हुई सब्जी मंडी के बाद की गली और यह जैसे मंडी अभी आपको बताया वही सेम पैटर्न की दुकाने और उपर तक यह तिन तिन चैर चार पास पास मंजिल का बना हुआ यह पूरा यहां का ही साब किताब आईए और आगे चलते हैं और यह आप देखें यह रोड के साथ साथ में पार्किंग आप जो देख रहे हैं जैसे यह चोटे टू विलर है और ऐसे यह फोर विलर जो गाडिया है यह आप यहां पर पार्क कर सकते हैं और यह साहब है यहां पर पार्किंग वाले भईया यहां कितना पैसा लेते हो पार्किंग का दो गंटे का दस रुपया पार्किंग है टू विलर का और फॉर विलर का दो गंटे का तीस रुपया ओके और ज्यादा टाइम के लिए कोई खड़ा करे तो तीस रुप्य घंटा लगता है कितना भी टाईम के लिए आप खड़ा कर सकते हूँ यहां को पार्कीन नहीं इस आप में पार्किन है यह रोड साइड में पार्किंग है दन्हेवाद आपका बहुत बहुत दन्हेवाद चलो आगे चलते हैं और यह यहां अभी हम आ नेशनल हैंड लूम हैं यहाँ पर नेशनल हैंड लूम खॉर्प पॉरेशन और ऐसे यह बहुत चारे जुकाने बहुत चाले शोरोम यहां पर आपको देखने को मिल जाते हैं और यह यहां का पूरा सामने का इसाथ किताब आप देख लीजिए काफी पुराना यह देखिए विराठी बावन यहां पर है और ऐसे ही आपको हर चीज यहां पिंक कलर में ही देखने को मिलेगी और यह रोड के बीच म आपको और भी देखने को मिलेंगे, आएए आगे चलते हैं, और ये एक और गली अंदर जाती हुई, जिसे पितलियों का रास्ता, बोलते हैं, और ये इसके साथ में, बुरा भी, और ऐसे ये सामने भी, प्राफिक के वो साइड आप देखेंगे, तो सामने भी एक गली है, आ और ये लक्समी मिश्टान बंडार, LMB, जिसे बोलते हैं, जेपुर का एक फेमस ब्राण्ड जो, 1727 से ये है यहाँ पर, राजस्तान के जेपुर में, ओठल है उपर, और निचे ये रेस्टोरेंट है, आईए और आगे चलते हैं, और ये इस गली के नुकड पे सब उपर, सब के उपर बंदर बढ़ा हुआ है, अपने बच्चे के साथ में, ऐसे आपको बंदर बहुत सारे जेपुर में देखने को मिलते हैं, बहुत सारे बंदर हैं, जो कभी कभी किसी को नुकसान भी कर देते हैं, काटने के लिए दोड़ते हैं, या नुकसान करते हैं, और यह यहां मंदिर है मंदिर जंपावची का और यह कि आइसी आइसी बैंक का बिल्डिंग है और एक यह बंदिर यहां बरी भी है देखिए आप यह बच्छे को साथ में लेगे यहां भी बैठा है और यह पुरा आगे जोरी बजार और यह जोरी बजार का यहां पर ओपिस है क्योंकि ये जोरी बजार में ज्यादा ज्वेलर की दुकान है आईए और आगे चलते हैं और ये राजस्तान की सान साफे अलग-अलग कलर में चुनरी के साफे चट के उपर रखे हुए हैं यहां से आप उपर जा सकते हैं यह जीना है यहां उपर जाने का रश्ता और यह चीज़ें यहां आप ले सकते हैं और यह यहां पुरी पार्किंग टू विलर के लिए आईए और आगे चलते हैं और यह यहां सामने जामा मस्जिद है जोहरी बजार के जामा मस्जिद और यह सामने पार्किंग टू विलर के लिए और यह सामने का पूरा व्यू काफी बीड़ बाड़ वाला जोहरी बजार ट्राफिक अमेशा इसमें रहता है आईए और आगे चलते हैं और यह नटवर महल के नाम से एक बिल्डिंग है काफी बड़ी बिल्डिंग और काफी खूब शुरी जिसको बढ़ा रखा है इसी जोहरी बजार में आईए और आगे चलते हैं अभी इस बजार से चलकी आए हैं जोहरी बजार और यह यहां भी राजस्तानी साफा चुन्दरी का राजस्तानी साफा बहुत सारा आपको देखने को मिल जाता है और यह यहां अभी हम बड़ी चोपड भी आ गए हैं यह सामने आपके बड़ी चोपड है यह आपकी बड़ी चोपड और यह जो सामने आपको दिखाई दे रहा है यह हवा महल है यह देखो आपको उपर लोग दिखाई दे रहे होंगे जोग ज्यादा करते हैं तो दिखाई नहीं देटा तो इस वीडियो को यहीं तक रखेंगे बहुत बहुत धन्यवाद आपने पूरा वीडियो देखा यही चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर देना अगले वीडियो में फिर आपसे मिलेंगे तब तक आप अपना और अपनों का ध्यान रखें जय हिन जय बारत